नमस्कार बच्चों, आज मैं आपके समक्ष संस्कृत का प्रथम पाठ शब्द परिचय लेकर प्रस्तुत हूँ। यह छठी कक्षा की रुचिरा का प्रथम पाठ है। इसमें शब्दों के बारे में बताया गया है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन के बारे में भी बताया है और शब्द परिचय के बारे में भी बताया गया है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं इसको। एषः कह, यह क्या है? एषः चषकः, चषक का अर्थ क्या होता है? गिलास। चित्र में दिखाई दे रहा है आपको गिलास। किम एषः वृत्त, वृत्त का मतलब बड़ा। क्या यह बड़ा है? ना, एषः लघु, लघु मतलब छोटा, नहीं यह छोटा है। अब हम दूसरे पैराग्राफ में आते हैं। इसमें देखिए क्या दिखाई दे रहा है आपको? दर्जी कपड़े सिल रहा है। तो अब उसके बारे में बातें करते हैं। सह कह, वह कौन है? स शोचिक है, वह दर्जी है। शोचिक किम करोति, किम का मतलब होता है क्या, कि दर्जी क्या कर रहा है। किम से खेलती, खेलती का मतलब खेलना, क्या वह खेल रहा है? क्या दिख रहा है आपको, खेल रहा है या कुछ काम कर रहा है? देखो ना, नहीं, सह वस्त्रम शिव्यति, वह वस्त्रों को सील रहा है। एतौ कवौ, अब इस चित्र में आपको क्या दिखाई दिया? दो कुत्ते हैं। अब कवौ का मतलब दो के लिए, पहला पैराग्राफ हमारा एक के लिए था, अब ये हमारा दो के लिए है। एतौ कौ, ये दोनों कौन है? एतौ शुनकौ स्तः, ये दोनों क्या है? कुत्ते हैं। किम एतौ गर्जत, क्या ये दोनों गरज रहे हैं? गरजता कौन है? शेर। ये क्या करते हैं? भौंकते हैं। न, नहीं, एतै, एतौ उच्चै बुकतः, नहीं ये जोर से भौंक रहे हैं, ये दोनों जोर से भौंक रहे हैं। अब हम आगे वाले में आते हैं। इसमें चित्र देखिए कैसा है, क्या है। चित्र में एक किसान है और उसके दो बैल दिखाई दे रहे हैं हल जोतता हुआ।
तवौ कवौ, वे दोनों कौन है? तवौ बलिवर्दौ सतह, वे दोनों क्या है? बैल है। किम तवौ धावत, क्या वे दोनों दौड़ रहे हैं? न, नहीं। तवौ क्षेत्रम कर सतह, वे दोनों खेत को जोत रहे हैं। अगला देखते हैं। एते के, अब इसमें क्या दिखाई दे रहा है आपको? बैग दिखाई दे रहे हैं, थैले। तो एते के, अब ये क्या है? दो से ज़्यादा है, तो दो से ज़्यादा हो गए तो क्या हो गया? बहुवचन। तो ये हमारा बहुवचन के लिए है। एते के, ये क्या है? एते संयुता संति, ये सब थैले हैं। किम एते हरितवर्णा, हरितवर्णा मतलब हरे रंग के, क्या ये हरे रंग के हैं? नहीं। एते नीलवर्णा संति, नहीं ये नीले रंग के हैं। अब आगे वाले में आते हैं, आपको क्या दिखाई दे रहा है? वृद्ध लोग बैठे हुए हैं, बुजुर्ग। ते के, वे कौन हैं? ते वृद्धा संति, वे सारे बुजुर्ग हैं। किम ते गायन्ति, क्या वे गा रहे हैं? क्या कर रहे हैं? हंस रहे हैं। नहीं, ते हसंती, वे सब हंस रहे हैं। तो आज का ये पाठ आपको कैसा लगा, समझ में आया? इसके लिए आपको उच्चारण करना पड़ेगा और बार-बार पढ़ना पड़ेगा, तब समझ में आएगा। धन्यवाद।